आज हम Mughal साम्राज्य के दूसरे शासक Humayun के बारे में बात करने वाले हैं। Humayun का जन्म 6 मार्च 1508 को काबुल में हुआ। Humayun का पूरा नाम नसीरुद्दीन मोहम्मद Humayun है, जिनके पिता babar और माता माहम बेगम हैं। Humayun के तीन भाई थे, कामरान, अस्करी और हिंदल, और उनकी एक बहन गुलबदान बानो बेगम। गुलबदान बानो बेगम ने ही Humayun नामा की रचना की है। वैसे तो Humayun ने अपने शासनकाल में कई लड़ाइयाँ लड़ी, मगर जो प्रमुख लड़ाइयाँ लड़ी उनमें कालिंजर का युद्ध, चौसा का युद्ध, कन्नौज का युद्ध और सरहिंद का युद्ध शामिल है। Humayun ने कालिंजर पर आक्रमण 1531 ईस्वी में किया। कालिंजर के शासक प्रताप रूढ़ देव से उन्होंने जंग जीतने के बाद कालिंजर पर कब्जा नहीं किया, लेकिन वहां एक संधि कर धन लेकर वापस चले आए। पंद्रह में Humayun ने चौसा का युद्ध लड़ा। शेर खां ने चौसा के युद्ध में Humayun को पराजित किया। शेर खां को ही शेर शाह सूरी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उन्होंने शेर को निहत्थे मार डाला था। इस वक्त Humayun की जान निज़ाम नामक एक चिश्ती ने बचाई थी। 1540 में Humayun ने फिर से शेर खां से कन्नौज का युद्ध लड़ा, लेकिन वहां भी Humayun को पराजय मिली और इस तरह Humayun भागकर सिंध चला गया। 1555 में जब Humayun को ये पता चला कि शेर खां मर चुका है, तो 1555 में Humayun फिर से सरहिंद की लड़ाई उसने लड़ी शेर खां के बेटे सिकंदर सूर से, और उसने सिकंदर सूर को पराजित कर पुनः अपना साम्राज्य का गठन कर लिया। 1556 में दीन पनाह के पुस्तकालयों के सीढ़ियों से गिरकर Humayun की मृत्यु हो गई। Humayun ने जिन चार लड़ाइयों को लड़ा, उनको याद करने का तरीका है काली चाची के नौ सर। काली चाची के नौ सर। काली से कालिंजर का युद्ध, चाची से चौसा का युद्ध, नौ से कन्नौज का युद्ध और सर से सरहिंद का युद्ध।
काली चाची के नौसर, कालिंजर, चौसा, कन्नौज और सरहिंद। Mughal साम्राज्य के लगभग 200 सालों के इतिहास में सिर्फ पहली बार और Humayun के शासन में ऐसा हुआ कि उसने भारत पे अपना सत्ता खो दिया। जब Humayun शेरशाह से 1540 में हार कर भाग गया। Mughal साम्राज्य फिर से गठन हुआ जब 1555 में Humayun ने सिकंदर सूर को हराकर फिर से दिल्ली पर अपना कब्जा कर लिया। इस तरह से Humayun की कहानी यहाँ पे ख़त्म होती है। अगले एपिसोड में हम पढ़ेंगे Mughal साम्राज्य और भारत इतिहास का सबसे बड़ा राजा akbar के बारे में।